आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आपका Aadhaar Status रिजेक्टेड दिखा रहा है और इसका रीज़न यहाँ पे डाटा डाटा एरर दिखा रहा है या फिर अदर कोई यहाँ पे इश्यू आती है तो किस तरीके से आप इसको ठीक करोगे। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या क्या चीज़ें करनी है, सबसे पहले गूगल में आना है, U I D A I search करेंगे। इस तरीके से एक नंबर पर आपकी यू आई डी ए आई की वेबसाइट आ जाएगी, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज़ करने के लिए आ सकता है या डायरेक्टली इस तरीके से आपके सामने पेज खुल जाएगा। तो अब आपको यहाँ से नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाती है, जैसे आप चेक Aadhaar Status के ऊपर आप क्लिक करेंगे। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करने पर इस तरीके का पेज आपके सामने खुल जाएगा या फिर किसी फ़ोन में डायरेक्टली ये वाला पेज आपको डायरेक्टली वेबसाइट पर आते ही आ सकता है। यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलती है ग्रेवियंस एंड फीडबैक करके। ठीक है, ग्रेवियंस एंड फीडबैक पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे आप अपना जो है जो भी प्रॉब्लम है वो सेंड करेंगे यू आई डी ए आई की टीम को। इसके लिए आपको यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन, बेसिक इन्फॉर्मेशन देनी है, जैसे आपको फुल नेम यहाँ पे इंटर होगा, उसके बाद आपकी मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर होगी, अगर ईमेल एड्रेस है तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं, इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको अपना स्टेट ले लेना है, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो वो आपको यहाँ पे जो है इस टाइप से भर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे अपना ग्रेवियंस फीडबैक नंबर, ग्रेवियंस या फीडबैक नंबर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सेल्फ करना है, यानी कि इस खुद का है। इसके बाद आपको इंटर ग्रेवियंस फीडबैक टाइप, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और इसमें आपको जो सिलेक्ट करना है वो है अपडेट रिलेटेड। ठीक है, अपडेट रिलेटेड के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप जो है इंटर कैटेगरी टाइप, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और नीचे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे लिखा है rejected due to data process error, यानी कि हमारा जो है रिजेक्ट हुआ है डाटा प्रोसेस की वजह से, तो इसको हमें यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, इसको आप जैसे सिलेक्ट करोगे, अब यहाँ से आपको अपनी इंफॉर्मेशन इस बॉक्स में लिखनी है। तो सबसे पहले आपको यू आर एन नंबर यहाँ पे इस तरीके से यू आर एन लिखना है, उसके आगे एक जो है इस तरीके से डैश देनी है और आपका यू आर एन नंबर जो होगा आपके प्रिंटिंग के ऊपर होगा, तो उस प्रिंट के ऊपर से आपको यू आर एन नंबर यहाँ पे लगा देनी है। उसके अलावा अपना नेम, अदर इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप दे सकते हैं। और इसके अलावा आपने कोई डॉक्यूमेंट अगर आपके पास है या फिर आप डायरेक्टली अपना जो प्रिंट आपको मिला है उसका फ़ोटो निकाल कर भी यहाँ से जो है अपलोड फ़ोटो पर भी क्लिक करके एक फ़ोटो यहाँ से आप जोड़ दीजिए। बाकी यहाँ पे भी अपना U R N, S R, S R N या ई आई डी नंबर आपको यहाँ पे दर्ज करना है। बाकी मोर इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से लिख सकते हैं अपने रिलेटेड, आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये रिजेक्ट नहीं होना चाहिए था। सारी इन्फॉर्मेशन भरने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे एक कैप्चा आपको मिल जाती है, इसको आपको सही तरीके से फिल करना है एंड उसके बाद आपका जो है रिक्वेस्ट टीम के पास चला जाएगा। आपको एक जो है नंबर दी जाएगी, उसके थ्रू आप अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।